हेलो दोस्तों, मैं सुनील कुमार सिंह, मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आप सब कैसे हैं? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। माँ सरस्वती की कृपा पर बनी रहे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब कर दिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, रजिया बेगम को सत्तायुक्त करने में किसका हाथ था? तो आंसर होगा तुर्कों का। दूसरा क्वेश्चन नंबर, किस खिलजी शासक ने दिल्ली के सिंहासन पर बैठने के लिए अपने ससुर की हत्या कर दी थी? तो आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी ने। तीसरा क्वेश्चन नंबर, तैमूर लंग ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया? तो आंसर होगा नसरुद्दीन महमूद तुगलक के समय में। चौथा क्वेश्चन नंबर, दिल्ली के किस मुगल शासक के निधन पर इतिहासकार बदायूनी ने कहा राजा को अपनी प्रजा से तथा प्रजा को अपनी राजा से मुक्ति मिली? तो आंसर होगा मुहम्मद बिन तुगलक। पांचवा क्वेश्चन नंबर, अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? तो आंसर होगा रामचंद्र देव। छठा क्वेश्चन नंबर, तुगलकनामा के रचनाकार कौन था? तो आंसर होगा अमीर खुसरो। सातवां क्वेश्चन नंबर, दक्षिण अफ्रीका यात्री इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया? तो आंसर होगा मुहम्मद बिन तुगलक के समय में। आठवां क्वेश्चन नंबर, सल्तनत काल में भू राजस्व का सर्वोत्तम ग्रामीण अधिकारी था कौन था? तो आंसर होगा चौधरी। नौ नंबर क्वेश्चन, भारत में पोलो खेल का प्रचलन किसने किया? तो आंसर होगा तुर्कों ने। दस नंबर क्वेश्चन, किस मुगल शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी है? तो आंसर होगा मोहम्मद गौरी के सिक्कों पर। आठ नंबर, ग्यारह नंबर क्वेश्चन, नहर निर्माण करने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान था कौन था? तो आंसर होगा गयासुद्दीन तुगलक। बारह नंबर क्वेश्चन, दिल्ली के सुल्तान जो भारत में नहरों के सबसे बड़े जाल का निर्माण करने के लिए प्रसिद्ध है वह था? तो आंसर होगा फिरोज शाह तुगलक। तेरह नंबर क्वेश्चन, किस सुल्तान ने सैनिकों को भू अनुदान के स्थान पर नगद वेतन देने का प्रथा चलाई? तो आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी ने। चौथा चौदह नंबर क्वेश्चन, एक घोड़ा वाला सैनिक दो घोड़े वाला सैनिक प्रथा का प्रारंभ किसने किया? तो आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी ने। पंद्रह नंबर क्वेश्चन, मलिक काफूर को हजार दिनार कहा गया है क्योंकि? आंसर होगा उसे एक हजार दिनार में खरीदा गया था। सोलह नंबर क्वेश्चन, अनुकूल परिस्थिति मौजूद होने के बावजूद गुलाम वंश के शासक भारत में अपने साम्राज्य का विस्तार नहीं कर पाए, इसका मुख्य कारण था, क्या कारण था? आंसर होगा मंगोल आक्रमण का भय था। सत्रह नंबर क्वेश्चन, किसने सिकंदर सानी के उपाधि धारण की? तो आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी ने। अठारह नंबर क्वेश्चन, नई फारसी काव्य शैली सबक ए हिंद अथवा हिंदुस्तानी शैली के जन्मदाता थे, कौन थे? तो आंसर होगा अमीर खुसरो। उन्नीस नंबर क्वेश्चन, किस संगीतवाद को हिंदू मुस्लिम गानवाद का सर्वश्रेष्ठ मिश्रण माना गया है? तो आंसर होगा सितार। बीस नंबर क्वेश्चन, दिल्ली में कौन सा ऐतिहासिक स्मारक भारतीय तथा फारसी वास्तुकला शैली का शैली का उदाहरण है? तो आंसर होगा हुमायूं का मकबरा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन, कौन सा सुल्तान नया धर्म चलाना चाहता था पर उलेमाओं ने विरोध किया? तो आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी ने। बाईस नंबर क्वेश्चन, प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो किसके दरबार में रहे? तो आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में। तेईस नंबर क्वेश्चन, तैमूर लंग ने किस वर्ष में भारत पर आक्रमण किया? तो आंसर होगा तेरह सौ अंठानवे में। चौबीस नंबर क्वेश्चन, किसने संतलन काल में प्रचलित डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण दिया है? तो आंसर होगा इब्न बतूता ने। पच्चीस नंबर क्वेश्चन, किसने चालीस तुर्की सरदारों को लेकर तुर्कान ए चहलगानी का या चालीसा दल का गठन किया? तो आंसर होगा इल्तुतमिश ने। छब्बीस नंबर क्वेश्चन, चंगेज खां के अधीन मंगोलों ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया? तो आंसर होगा इल्तुतमिश। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, दिल्ली सल्तनत के तुगलक राजवंश का अंतिम शासक कौन था? तो आंसर होगा नसरुद्दीन महमूद। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, ढाई दिन का झोपड़ा मस्जिद अजमेर का निर्माण किसने कराया? तो आंसर होगा कुतुबुद्दीन ऐबक ने। उनतीस नंबर क्वेश्चन, किस राजवंश के अंतर्गत बिजारत का चरमोत्कर्ष हुआ? तो आंसर होगा तुगलक। तीस नंबर क्वेश्चन, अलाउद्दीन खिलजी के सेनाध्यक्षों में से कौन सा तुगलक वंश का प्रथम सुल्तान बना? तो आंसर होगा गाजी मलिक। इकतीस नंबर क्वेश्चन, भारत में मोहम्मद गौरी ने किसको प्रथम अख्ता प्रदान किया था? तो आंसर होगा कुतुबुद्दीन ऐबक को। बत्तीस नंबर क्वेश्चन, अमीर कोही, जिसको कृषि विभाग के नाम से भी जाना जाता है, नामक एक नया विभाग किस सुल्तान द्वारा शुरू किया गया था? तो आंसर होगा मोहम्मद बिन तुगलक।
तैंतीस नंबर क्वेश्चन, लाख बख्श के नाम से जाना जाने वाला भारतीय शासक कौन था? तो आंसर होगा कुतुबुद्दीन ऐबक। चौंतीस क्वेश्चन नंबर, दिल्ली के किस सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण बताया है? तो आंसर होगा मोहम्मद बिन तुगलक। पैंतीस नंबर क्वेश्चन, कुतुब मीनार के कार्य को किसने पूरा किया था? तो आंसर होगा इल्तुतमिश ने। छत्तीस नंबर क्वेश्चन, भारतीय इतिहास में बाजार नियमों मूल्य नियंत्रण पद्धति की शुरुआत किसने की थी? तो आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी ने। सैंतीस नंबर क्वेश्चन, किसने अपने आप को खलीफा घोषित किया था? तो आंसर होगा मुबारक शाह खिलजी ने। अड़तीस क्वेश्चन नंबर, आगरा नगर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो आंसर होगा सिकंदर लोदी के द्वारा। उनचालीस नंबर क्वेश्चन, dilli saltanat का दरबारी भाषा था, क्या था? तो आंसर होगा फारसी। चालीस नंबर क्वेश्चन, दिल्ली का वह सुल्तान कौन था जिसकी मृत्यु चौगान यानी पोलो खेलते हुई हुई थी? तो आंसर होगा कुतुबुद्दीन ऐबक। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।